नौगचया के बाल भारती में सरश्वती पूजा पर चाथ चातरों ने दिया जल जीवन हर्याली का संदेश नौगचया के अस्थानिया बाल भारती विद्याले में सरश्वती पूजा पर मासारदे की पूजा अर्चना पूरे धूमदाम से की गई मौके पर विद्याले के प्रसासक डीपी सिंग ने बताया कि सरकारी गाइडलाइन्स के अनुसार सिर्फ कक्षा 9 एबं 10 के चाथ चात्रों के द्वारा ही मासारदे की प्रतिमा बिठाकर पूजा अर्चना की गई और पूरे नियम निस्टा के साथ विद्याले में मासारदे क कि आरादना की गई वहीं मौके पर बने पूजा पंडाल में कक्षा 9 के चाथ चात्रों के द्वारा जल जीवन हर्याली को लेकर खूबसूरत मॉडल बना कर प्रस्तूत किया गया लोगती गई वडिक प्रस्तूत को लेकर का सथे आपने या घया थाधादे खूबसूबसूरत मॉडलगा थीवन हर्याते तो आज हम लोग इस दोनों थीम से यानि की एफॉरेस्टेशन और दीफॉरेस्टेशन के थीम से यह बताना चाहते हैं कि लोग जो आजकल बहुत सारे पेर काट रहें सिर्फ अपनी जरूरतों के लिए वो काफी नहीं है हमारी प्रिथवी को भी कुछ जरूरते हैं लेकिन लेकिन आजकल इतनी ज़्यादा पेर काटना हो गया या फिर जमीन काटना हो गया यह बहुत बरता जा रहा है ग्लोबलाइजेशन जो की बहुत ज्यादा इफेक्ट कर रहा है हमारे प्रित्वी को या फिर हमारे वर्ल्ड को जिसमें कि इंडिया भी शामिल है और इस दोनों थीम से हम लोग ये बताना चाहरे हैं जो लोग पढ़े लिखे नहीं है जो लोग नहीं समझते हैं वो फोटो देखे भी समझ ले हमें क्या करना चाहिए और जाधा से ज्यादा पेर लगाएं और हमारे थीम को समझने की कोशिश करें इस थीम से हम लोगों में जागरुकता फैलन्य की कोसिस कर रहे हैं इससे हम लोग यह पताने के कोसिस कर रहे हैं कि पेर क्यों हम लोग के लिए जरूरत मन्द है ऐसे तो जो पढ़े लिखे लोगे वो जानते हैं कि पेर क्यों जरूरी है पर जो नहीं जानते हैं नहीं पढ़ ये जाया तो पेर होंको रहा क्रुइस हैं जाझल होगा तो जंगल में पशू पक्छी रहेंगे तो फिर दो लोह भी खतम हो जाएंगे तो बहुत ही जरूरी है तो अरध ज्यादा-ची लगाएं भारतियों आफ इस्टेंडर 9B हम लोगों ने दो इस्कीम रखे एफॉरेस्टेशन और डिफॉरेस्टेशन जिसमें कि डिफॉरेस्टेशन में जैसे कि लोग बहुत सारे पेर काट रहे हैं तो पेर काटने से बहुत सारे पक्छी सब भी मतलब की नहीं है प्रितिवी पे और ग्लोबलाइजेशन भी बढ़ता जा रहा है और हम लोग पढ़े लिखे हैं और मतलब हम लोग विद्याले में कुछ ऐसा इस्कीम रखे जिसे कि लोग समझ सके कि जिसे लोग समझ सके कि कि प्रोजेक्ट के बारे में प्रिद्यीन से हम बताना चाहते हैं की दो कि पैरLOगाना कितना जरूरी है जरूरिई है जैसा कि हम लोगोगगा जरी पले कितना हरा बार था तो इस सिंग बता हैं तो इस से लिगाना कितना इंपॉर्टेंट अपच्हों के लिए भी जोपडी कितना अच्छा होगा था लेकिन जोपडी घुटा के सब पके गर गर निर्मान किया जा रहा है सब्सक्राइब करोना काल में भी मां स्रश्वती की अराधना और पूजा बालभारती विद्याले परविस्तर में आयुजित की गई है जिसमें नौमें और दसमें वर्ग के छात चात्रों ने बर्चड़कर हिसा लिया है आप ये सामने देख रहे हैं कि दो तरह का बच्चों ने मॉडल बनाया डिफॉरेस्टेशन आज डिफॉरेस्टेशन का क्या-क्या दुस्परिनाव हमारे सामने आ रहे हैं इसको लोगों तक लोगों के बीच जागरूपता फेलाने के लिए ये बच्चों के द्वारा मॉडल बनाया गया है जिससे ये लोग जागरूप हो सकें और पेड़ पौधे के महत्तों को समझ सकें कि मां सबों को सबुद्धी दे विद्यादे और सभी छात्राएं पौल लिपकर के उज्वल भवी सुनका हो यही सुब्तामना है साधी बिवा साल गिरह रिंग सेरमनी जन्मी दिन सहित किसी भी प्रकार के पार्टी फंक्शन एवं मेचिंग के लिए जरूर पधारे 3500 वर्ग मीचर का होल ताकी आप अपनी परिवार के साथ बैट कर ली आनन ग्लास मीरर वार ताकी अंदर से लिए बाहर के खूब सूर्थी का निज़ा पूर्ण तेय वाता नुकुलित सभी आधुनिक सुविधाओं के साथ सिवानी मैरेज हौल संपर के सूत्र 9931-092632 9534-316464 8406-949533 नवगचिया का सबसे सस्ता सबसे अच्छा विवाह भवन नौनवेज पसंद करने वालों के लिए खुस खवरी अब चमपारन मीट का स्वाद नवगचिया के सुन्दरम अहुना मतन में जहां चिकन इस्टो 50 रुपे मटन इस्टो 55 रुपे चिकन सिक लेगपी 100 रुपे और तो और चिकन थाली मात्र 150 रुपे एवं मटन थाली 195 रुपे में उपलब्ध है स्वाद के लिए अवस्य पधारे सुन्दरम अहुना मतन राजेंद्र कॉलोनी मोर नवगचिया फ्री हॉम डिलेवरी के लिए उपलब्ध है संपर्क करे 8603493747